Hey everybody, welcome back to Learn to Compete. My name is Hardev Singh Thakur और आज हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो है accelerator theory of investment. इसे ही हम accelerator principle भी कहते हैं, जो कि हमें किसने दिया था? जेएम क्लार्क ने। ओके, तो शुरू करते हैं। देखिए, accelerator theory पढ़ने से पहले हम, हमने पढ़ा है multiplier के बारे में। तो multiplier हमें क्या कहता है कि अगर आप इन्वेस्टमेंट इंक्रीज करेंगे तो इन्वेस्टमेंट इंक्रीज करने से हमारी इनकम इंक्रीज होती है, या फिर कह लीजिए आउटपुट इंक्रीज होता है मल्टीप्लाई में। यहाँ पे डेल वाई क्या है हमारा? इनकम या फिर आउटपुट, चेंज इन इनकम या फिर change in output. Del I क्या है? चेंज इन इन्वेस्टमेंट। और के क्या है हमारे? Value of multiplier. इसका क्या मतलब हुआ कि मान लीजिए अगर multiplier की वैल्यू तीन है, multiplier की वैल्यू अगर तीन है और हमने इन्वेस्टमेंट अपनी सौ रुपये से इंक्रीज कर दी, तो इसका मतलब है इकॉनमी में आप तीन सौ रुपये से इनकम इंक्रीज कर देंगे। तो ये multiplier का कंसेप्ट हमें दिया था केन्स ने। और केन्स ने क्या कहा था, ये जो इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो रही है ना, ये इनकम पे डिपेंड नहीं करती, यानी कि इनकम आपकी जितनी मर्जी हो, इनकम पे ये इन्वेस्टमेंट डिपेंड नहीं करती। इन्वेस्टमेंट किस पे डिपेंड करती है? रेट ऑफ इंटरेस्ट और मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल पे डिपेंड करती है। और हमने पढ़ा है जब इन्वेस्टमेंट इनकम पे डिपेंड नहीं करती तो उस इन्वेस्टमेंट को हम क्या कहते हैं? ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट कहते हैं। तो ये इन्वेस्टमेंट जो केन्स ने जिसकी बात करी थी वो ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट थी, यानी कि ये इन्वेस्टमेंट इनकम पे डिपेंड नहीं करती। हाँ, लेकिन multiplier वजह से क्या होगा, जैसे ही हम इन्वेस्टमेंट इंक्रीज करेंगे इनकम जरूर इन्वेस्टमेंट की वजह से बढ़ जाती। तो ये बात करी थी केन्स ने। अब इसके बाद जेएम क्लार्क ने कहा, देखिए जब इकोनॉमी में इनकम इंक्रीज होती है ना, तो इकोनॉमी में इनकम इंक्रीज होने से कंजम्पशन इंक्रीज होती है, डिमांड इंक्रीज होती है, आउटपुट इंक्रीज होता है, और उसकी वजह से क्या होता है, वापस से इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो जाती है, एक्सेलरेट होके, यानी मल्टीप्लाई होके एक तरीके से। तो इनकम के इंक्रीज होने से क्लार्क ने कहा इन्वेस्टमेंट एक्सेलरेट होके बढ़ेगी, उसे हम कहते हैं इंड्यूस इन्वेस्टमेंट। इंड्यूस इन्वेस्टमेंट किसे कहते हैं? जब इनकम के बढ़ने से इन्वेस्टमेंट बढ़ती है उसे हम इंड्यूस इन्वेस्टमेंट कहते हैं। इन्वेस्टमेंट फंक्शन में हमने इसकी बात करी थी कि ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट क्या होती है और इंड्यूस इन्वेस्टमेंट क्या होती है। तो हमारे केन्स ने बात करी थी ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट की, क्लार्क ने बात करी साथ में इंड्यूस इन्वेस्टमेंट की भी। तो शुरू करते हैं accelerator. देखिए जेएम क्लार्क ने क्या माना कि इकोनॉमी में कैपिटल और आउटपुट रेशियो जो होता है वो कांस्टेंट होता है। कैपिटल आउटपुट रेशियो का क्या मतलब है कि मान लीजिए आपने दस रुपए की आउटपुट बढ़ाना है, दस रुपए का आउटपुट आपने प्रोड्यूस करना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, मान लीजिए तीस रुपए की कैपिटल मशीनरी इंस्टॉल करनी पड़ेगी। तो इसका मतलब है आपकी इकोनॉमी में कैपिटल और आउटपुट रेशियो क्या है, थ्री का है। अब ये आपकी टेक्नोलॉजी पे भी डिपेंड करता है, हो सकता है आपकी मशीनरी टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस है कि आप बीस रुपए की कैपिटल में भी दस रुपए का आउटपुट बना सकते हैं। तो अब आपका कैपिटल आउटपुट रेशियो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो आपकी इकोनॉमी में जो भी कैपिटल आउटपुट रेशियो है, चाहे तीन है चाहे दो है, वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहता है। ये माना था जेएम क्लार्क ने, यानी कि के अपॉन में वाई की वैल्यू क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। और कैपिटल ही हमारी क्या होती है, इन्वेस्टमेंट होती है, यानी कि आपने मशीनरी लगाई, जो कैपिटल लगाई वो क्या की आपने इन्वेस्टमेंट करी, तो आप इसे इन्वेस्टमेंट अपॉन आउटपुट रेशियो भी कहते हैं कई जगह। अब हमें पता है के इज इक्वल टू में वी वाई हो गया। ये के क्या है हमारा, के है हमारा कैपिटल, वाई क्या है हमारा आउटपुट या फिर कह लीजिए इनकम, क्योंकि आउटपुट बढ़ता है तो हमारी इनकम भी बढ़ती है, इसलिए इसे हम आउटपुट या इनकम भी कह सकते हैं। और वी क्या है हमारी एक कांस्टेंट है, यानी कि कैपिटल आउटपुट रेशियो हमने क्या माना है, कांस्टेंट माना है। तो इसका मतलब है जब हम वाई को ऊपर ले जाएंगे के इज इक्वल टू में वी वाई हो जाएगा, और अगर इसे हम डिफ्रेंशिएट करें विद रिस्पेक्ट टू वाई तो इसकी वैल्यू आ जाती है वी, यानी कि हमारे पास ये फंक्शन आ जाएगा। और इसका क्या मतलब है कि अगर इकोनॉमी में इनकम या आउटपुट चेंज होता है तो हमारा कैपिटल भी चेंज होगा, लेकिन कैसे चेंज होगा, मल्टीप्लाई में चेंज होगा, एक्सिलरेट होकर चेंज हो गया। कैसे, देखिए डेल के इज इक्वल टू में वी डेल वाई लिख सकते हैं हम, है ना। ये अगर डेल वाई ऊपर चला जाए तो ऐसे हम लिख सकते हैं। इसका मतलब है अगर हम इकोनॉमी में इनकम को चेंज कर दें या आउटपुट को चेंज कर दें सौ रुपये से, तो हमारे वी की मल्टीप्लाई से हमारी इन्वेस्टमेंट चेंज हो जाएगी। वी कितना है, अगर मान लीजिए इकोनॉमी में थ्री है कैपिटल आउटपुट रेशियो, तो वी की वैल्यू कितनी आ गई, तीन। तो हमारी इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट जो है तीन सौ रुपये से बढ़ जाएगी सिर्फ सौ रुपये की इनकम बढ़ने से। तो ये वी क्या कर रहा है, एक्सिलरेट करके, इनकम को एक्सिलरेट करके इन्वेस्टमेंट कर रहा है। तो इसी वजह से इस कैपिटल आउटपुट रेशियो को हम accelerator भी कहते हैं। ये वी क्या है हमारा, accelerator है। तो इकोनॉमी में जो कैपिटल आउटपुट रेशियो की वैल्यू होगी वही हमारी accelerator की वैल्यू होगी, और इसे हमारे जे एम क्लार्क ने क्या माना था, कांस्टेंट माना था। अब डेल के अपॉन में del Y is equal to V को हम कैसे लिख सकते हैं, del K is equal to में वी डेल वाई। और डेल के का क्या मतलब है कि इकोनॉमी में कैपिटल कितनी चेंज हुई, कैपिटल चेंज हुई मतलब इन्वेस्टमेंट चेंज हुई। अगर कैपिटल इकोनॉमी में इंक्रीज हो रही है मतलब इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो रही है। तो इस साल मान लीजिए टी पीरियड है ये, इस साल जो कैपिटल है माइनस में जो पिछले साल कैपिटल थी वही होता है चेंज इन कैपिटल। इसी तरह इनकम क्या है, जो इस साल इनकम है, मान लीजिए टी पीरियड है ये, तो पिछले साल जो इनकम थी उनके बीच का डिफरेंस क्या है, चेंज इन इनकम। तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, डेल के को लिखेंगे हम K T minus K T minus one is equal to में ये आ गया हमारा वी, और डेल वाई यानी चेंज इन इनकम को हम कैसे लिख सकते हैं, इस पीरियड में जो इनकम है माइनस में पिछले पीरियड में जो इनकम थी। और ये अगर कैपिटल चेंज हो रही है मतलब कि हमारी इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो रही है, तो इनकम के इंक्रीज होने से हमारी इन्वेस्टमेंट एक्सेलरेट होकर बढ़ती है, और वो कितनी बढ़ती है वो डिपेंड करता है आपकी accelerator की वैल्यू। तो ये आ गया हमारा accelerator का फॉर्मूला। accelerator किसके इक्वल होगा, चेंज इन कैपिटल अपॉन में चेंज इन इनकम। ये कहीं जगह आपको ऐसे भी लिखा मिल सकता है, चेंज इन इन्वेस्टमेंट अपॉन में चेंज इन इनकम, तो भी कंफ्यूज मत होइएगा। और अगर इनकम इंक्रीज हो रही है मतलब कंजम्पशन इंक्रीज हो रही है, और कंजम्पशन इंक्रीज होने की वजह से ही हमारी इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो रही है। तो कई जगह आपको ये ऐसे भी मिल सकता है, चेंज इन इन्वेस्टमेंट अपॉन में change in consumption is equal to accelerator. तो ये सब एक ही बात है, यहाँ पे कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अब अगर डेफिनेशन की बात करें तो accelerator principle क्या कहता है, it state that when demand for a consumer good increase, जब कंज्यूमर गुड की डिमांड इंक्रीज होती है, और डिमांड किस वजह से इंक्रीज होती है, इनकम की बढ़ने से इंक्रीज होती है। तो जब डिमांड इंक्रीज होगी तो इक्विपमेंट्स या फिर जो हमें टूल्स चाहिए उन गुड्स को बनाने के लिए, उनकी डिमांड और ज़्यादा मात्रा में बढ़ती है। या फिर अदर वर्ड्स में कहें हम तो पॉपुलेशन की अगर इनकम इंक्रीज होती है तो इसकी वजह से कंज्यूमर कंज्यूम करता है ज़्यादा, और उसी की वजह से हमारी इन्वेस्टमेंट जो है मैग्नीफाइड होके चेंज होती है, यानी कि बढ़ के चेंज होती है, यानी कि एक्सेलरेट होके चेंज होती है। अब यहाँ पे दो बातें जाने वाली है। एक तो मैंने आपको कहा कि ये जो इन्वेस्टमेंट चेंज हो रही है ये इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट है। इंड्यूस क्यों है? क्योंकि ये इनकम के बढ़ने की वजह से चेंज हो रही है, इसलिए हम इसे इंड्यूस इन्वेस्टमेंट कहेंगे। जो चेंज इन कैपिटल है इसे हम इंड्यूस इन्वेस्टमेंट भी कह सकते हैं, क्योंकि इसे हम डेल आई भी लिखते हैं। अब एक और चीज यहाँ पे जानने वाली है, ये इंड्यूस इन्वेस्टमेंट के साथ साथ नेट इन्वेस्टमेंट भी है। नेट इन्वेस्टमेंट का क्या मतलब है? नेट इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि इकोनॉमी में कितनी न्यू कैपिटल और आपकी मशीनरी ऐड हो रही है, क्योंकि आपके पास पुरानी मशीनरी भी होती है, है ना। अब पुरानी मशीनरी भी खराब होती है, उस मान लीजिए पुरानी मशीनरी खराब हुई और उसे ठीक कराने में आपका सौ रुपया लग गया, ठीक है। वहीं पे न्यू मशीनरी आपने ऐड करी चालीस रुपए की, ठीक है। तो नेट इन्वेस्टमेंट कितनी करी आपने? चालीस रुपए की, यानी इकोनॉमी में आपने कितनी न्यू मशीनरी ऐड करी है, न्यू कैपिटल ऐड करी है, उसे हम कहते हैं नेट इन्वेस्टमेंट। और वहीं पे अगर इन दोनों को हम मिलाएँ, यानी कि खर्चा तो इस पे भी हुआ है, आपकी पुरानी मशीनरी को ठीक करने में भी कुछ उसमें टूल्स लगे होंगे, उन पे भी खर्चा हुआ है, तो अगर हम उसको भी मिला के बोले यानी कि हंड्रेड प्लस फोर्टी, तो ये होती है हमारी ग्रॉस इन्वेस्टमेंट। यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं वो हम बात कर रहे हैं नेट इन्वेस्टमेंट की, यानी इकोनॉमी में कितने न्यू एंड टूल्स ऐड होंगे हमारी इनकम बढ़ने से या फिर कंजम्पशन बढ़ने से या फिर आउटपुट बढ़ने से। तब हम एक टेबल देख लेते हैं जिसमें हमने क्या किया है, accelerator की वैल्यू मानी है तीन। accelerator की वैल्यू तीन का मतलब क्या है, accelerator हमें दो चीजें बताता है। एक तो बताएगा हमें capital output ratio, capital output ratio कितना माना है हमने, तीन माना है। दूसरा हमने बताया है change in capital with change in output, यानी कि आउटपुट चेंज होता है तो कैपिटल कितने से चेंज होगी, तीन गुना से चेंज होगी। तो accelerator ने हमें दो चीजें बताई, एक तो कैपिटल आउटपुट रेशियो, इसका मतलब है कि तीन है, और अगर आपका आउटपुट चेंज होता है तो कैपिटल कितने से चेंज होगी, तीन गुना से चेंज होगी। दूसरा हमने यहाँ पे डेप्रिसिएशन की वैल्यू मानी है ट्वेंटी परसेंट, यानी कि इकोनॉमी में हमारे हर साल वन फिफ्थ जो कैपिटल है वो डेप्रिशिएट हो जाती है, खराब हो जाती है, जिसे हमें ठीक कराना पड़ता है, ठीक है। अगर सौ रुपए की कैपिटल हमने लगाई है तो हर साल बीस रुपए की कैपिटल हमें नई लगानी पड़ती है, यानी बीस रुपए खर्चा हमें पुरानी कैपिटल को ठीक कराने में कराना पड़ता है, यानी उसे रिप्लेस कराने में लगाना पड़ता है। इसे हम रिप्लेसमेंट कॉस्ट भी कहते हैं, इसे हम डिप्रिसिएशन कॉस्ट भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पीरियड लिया है, यहाँ पे आउटपुट इनकम ली है, यहाँ पे लिया हमने रिक्वायर्ड स्टॉक ऑफ कैपिटल, यहाँ पे लिया हमने डेप्रिसिएशन जिसे हम कैपिटल रिप्लेसमेंट भी कहते हैं, यहाँ लिया है ग्रॉस इन्वेस्टमेंट और यहाँ लिया हमने नेट इन्वेस्टमेंट। अब देखिए, मान लीजिए पिछले साल हमने इकोनॉमी में यानी टी माइनस वन पीरियड में, अभी टी पीरियड चल रहा है और पिछले साल यानी कि टी माइनस वन पीरियड में हमने न्यू फॉर्म एस्टैब्लिश करी और हमने पाँच सौ रुपये का आउटपुट करा। अब अगर आप पाँच सौ रुपये का आउटपुट कर रहे हैं और कैपिटल आउटपुट रेशियो तीन है तो इसका मतलब है कि आपको कितने रुपए की कैपिटल की जरूरत पड़ी होगी, पाँच सौ मल्टीप्लाई विद थ्री, यानी कि पंद्रह सौ रुपए की आपको कैपिटल की जरूरत पड़ी होगी। तो पंद्रह सौ रुपए की आपने कैपिटल लगाई पाँच सौ रुपए के आउटपुट प्रोड्यूस करने के लिए। अभी डेप्रिसिएशन और नेट इन्वेस्टमेंट हम कुछ नहीं देखेंगे क्योंकि डेप्रिसिएशन तो तब होगा जब टाइम पास होगा। अभी तो हमने न्यू कैपिटल लगाई है। अब मान लीजिए इस साल हमने आउटपुट बढ़ा लिया दस रुपए से, दस रुपए से हमारा आउटपुट इंक्रीज हुआ। अब अगर आउटपुट दस रुपए से इंक्रीज हो रहा है तो यानी कि हमारी इन्वेस्टमेंट कितने से इंक्रीज होगी, तीस रुपए से इंक्रीज होगी। तो इन्वेस्टमेंट हमारी पहले पंद्रह सौ थी, अब तीस रुपए और इंक्रीज होगी, यानी कि इन्वेस्टमेंट कितनी होगी, पंद्रह सौ तीस रुपए की होगी। और इकोनॉमी में क्या है, वन फिफ्थ क्या है, डेप्रिसिएशन कॉस्ट भी है, यानी कि हमारी वन फिफ्थ कैपिटल जो है पुरानी वो खराब हो जाती है। पुरानी कैपिटल कितने रुपए की पड़ी है हमारे पास, पंद्रह सौ रुपए की। तो यानी कि पंद्रह सौ रुपए की कैपिटल को हमें ठीक कराने का खर्चा भी आया होगा, यानी कि वन फिफ्थ, इसका मतलब है तीन सौ रुपए की कैपिटल हमारी खराब हो गई थी, तीन सौ रुपया हमने खर्चा किया है पुरानी कैपिटल को ठीक कराने में। तो डेप्रिसिएशन कॉस्ट यहाँ पे कितना है, तीन सौ रुपया। अब ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या है, टोटल हमारी इन्वेस्टमेंट, यानी कि तीस रुपए तो हमने न्यू कैपिटल ऐड करी और तीन सौ रुपये हमने खर्च किया पुरानी कैपिटल को ठीक कराने में, तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट हो गई तीन सौ तीस रुपए। जबकि नेट इन्वेस्टमेंट क्या होती है, इकोनॉमी में न्यू कैपिटल और मशीनरी आपने कितनी ऐड करी, तो न्यू कैपिटल मशीनरी कितनी ऐड करी, तीस रुपए की, तो नेट इन्वेस्टमेंट हो जाएगी हमारी तीस रुपए। इसी तरह नेक्स्ट ईयर में मान लीजिए हमने अपना आउटपुट और इंक्रीज कर दिया, कितने से आउटपुट इंक्रीज हो गया, पंद्रह से आउटपुट इंक्रीज हो गया। तो अगर आउटपुट पंद्रह से इंक्रीज हुआ है, हमें कैपिटल कितने से इंक्रीज होगी, पंद्रह गुणा तीन, तो यानी कि पैंतालीस रुपए से चेंज हो जाएगी। तो ये पंद्रह सौ तीस से पंद्रह सौ पिचहत्तर हो गया, कितने से कैपिटल इंक्रीज होगी, पैंतालीस रुपए से हमारी कैपिटल इंक्रीज होगी। अब हमारा डेप्रिसिएशन कॉस्ट भी आया होगा, पिछले साल हमारी कैपिटल कितने रुपए की थी, पंद्रह सौ तीस रुपए की, और पंद्रह सौ तीस में से वन फिफ्थ क्या हो गई हमारी, डेप्रिशिएट हो गई, यानी कि तीन सौ छह रुपए की कैपिटल हमारी डेप्रिशिएट हो गई थी, यानी हमारी डेप्रिसिएशन कॉस्ट कितना आया था, थ्री हंड्रेड सिक्स। तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट कितनी हो जाएगी, three hundred six plus new investment कितनी हुई है, पैंतालीस रुपए की, तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट होगी हमारी तीन सौ इक्यावन, और नेट इन्वेस्टमेंट कितनी होगी, न्यू इन्वेस्टमेंट कितनी है, पैंतालीस रुपए की। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे आउटपुट हमने दस रुपए से इंक्रीज किया, नेट इन्वेस्टमेंट कितने से इंक्रीज हुई, तीन गुना, यानी कि तीस रुपए से, क्योंकि accelerator की वैल्यू तीन है। आउटपुट हमने पंद्रह रुपए से इंक्रीज किया, नेट इन्वेस्टमेंट कितने से इंक्रीज हो रही है, पैंतालीस रुपए से, तीन गुना से। इसी तरह उससे अगले साल क्या होगा, अगर आउटपुट हमारा इंक्रीज हो जाता है ट्वेंटी फाइव रुपए से, तो हमारी इन्वेस्टमेंट कितने से इंक्रीज हो जाएगी, twenty five multiply with three, seventy five से, तो ये पंद्रह सौ पचहत्तर से क्या आ जाएगा, सोलह सौ पचास। तो कितने से हमारी इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हो गई, पिचहत्तर रुपए से। वहीं पे हमारी डेप्रिसिएशन कितनी हुई होगी, पिछले साल हमारी कैपिटल की वैल्यू थी पंद्रह सौ पचहत्तर, तो पिछले साल से अब तक हमारी डेप्रिसिएशन हुई तीन सौ पंद्रह रुपए की, तो तीन सौ पंद्रह रुपए की हमारी डेप्रिसिएशन होगी, प्लस न्यू कैपिटल कितनी है पिचहत्तर रुपए, तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट कितनी होगी तीन सौ नब्बे रुपए, जबकि नेट इन्वेस्टमेंट कितनी है सेवेंटी फाइव। तो हमारी आउटपुट इंक्रीज हुआ पच्चीस से, या फिर कह लीजिए इनकम इंक्रीज हुई पच्चीस से, लेकिन हमारी इन्वेस्टमेंट कितनी इंक्रीज हो गई पिचहत्तर से, यानी तीन गुना से। तो इस तरह ये जैसे जैसे आउटपुट इंक्रीज होगा वैसे वैसे हमारी नेट इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होती चलेगी। अब यहाँ पे एक चीज देखने वाली है, देखिए जब आउटपुट इंक्रीज हो रहा था हमारी नेट इन्वेस्टमेंट तीन गुना से इंक्रीज हो रही थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस साल हमने आउटपुट इंक्रीज नहीं किया, इस साल क्या हुआ, आउटपुट इंक्रीज नहीं हुआ, जो पिछले साल था आउटपुट उतना का उतना ही रहा। तो इस साल नेट इन्वेस्टमेंट कितनी है, जीरो। इसका मतलब ये है कि जैसे ही आपका आउटपुट इंक्रीज होगा आपकी इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होगी। अगर आपका आउटपुट कांस्टेंट होगा तो आपकी इन्वेस्टमेंट भी जीरो हो जाएगी। वहीं पे अगर आपका आउटपुट डिक्रीज हो जाएगा, देखिए अगर हमने इस साल आउटपुट डिक्रीज कर दिया, क्यों डिक्रीज कर दिया, मान लीजिए इकोनॉमी में इनकम कम हो गई है या फिर डिमांड कम हो गई है, तो हमारा आउटपुट कम हो गया, पाँच सौ साठ रुपए की ही हमारी बिक्री हो रही है, तो आउटपुट कम होने से हमारी क्या हो गई, इन्वेस्टमेंट भी कम हो गई। अब आप कहेंगे सर अगर हमारा आउटपुट कम हुआ तो यानी कि हमने इन्वेस्टमेंट कम कर दी, तो क्या पैंतालीस रुपए की कैपिटल हमने जाके बेच दी? देखिए आउटपुट हमारा पंद्रह रुपए से कम हुआ तो कैपिटल ऑब्वियस सी बात है उसके तीन गुना यानी पैंतालीस रुपए से कम होगी, तो क्या हमने पैंतालीस रुपए की कैपिटल बेच दी? जी नहीं। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा था, हमारा डेप्रिसिएशन आउटपुट के साथ साथ डेप्रिसिएशन कॉस्ट बढ़ता जा रहा था, लेकिन इस साल क्या है, हमने डेप्रिसिएशन कॉस्ट इंक्रीज नहीं किया, तो इसका मतलब है हमने अपनी कैपिटल को डेप्रिशिएट होने दिया। अगर आपकी कोई एक मशीन खराब हुई है, आपने उसको खराब ही रहने दिया, क्योंकि अभी आपको आउटपुट बढ़ाने की जरूरत नहीं है। जब भी आपका आउटपुट बढ़ेगा तब आप उस मशीन को ठीक करा लेंगे, यानी कि डेप्रिसिएशन कॉस्ट आपका इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा जैसे पहले हो रहा था। ओके, तो यानी कि अब इससे टेबल से हमें क्या बात पता लगी कि जैसे जैसे आउटपुट बढ़ता है इन्वेस्टमेंट बढ़ती है, कितनी गुणा से बढ़ती है वो डिपेंड करता है accelerator की वैल्यू पे। ओके, और अगर आउटपुट कांस्टेंट है इन्वेस्टमेंट जीरो रहेगी, आउटपुट डिक्रीज होगा तो इन्वेस्टमेंट डिक्रीज हो जाएगी। तो ये चीजें हमने पढ़ी। एक हमें पता लग गया कि accelerator का फॉर्मूला क्या होता है, डेल के अपॉन में डेल वाई, यानी चेंज इन कैपिटल अपॉन में चेंज इन इनकम। इसे हम ऐसे भी लिखते हैं चेंज इन इन्वेस्टमेंट अपॉन में change in income is equal to में accelerator. इसे हम ऐसे भी लिखते हैं चेंज इन इन्वेस्टमेंट अपॉन में change in consumption is equal to में accelerator. और साथ में हमने ये टेबल पढ़ी, जिस टेबल से हमें पता लगा कि जैसे जैसे आउटपुट इंक्रीज होगा इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होगी accelerator की वैल्यू से। आउटपुट कांस्टेंट होगा तो इन्वेस्टमेंट हमारी नहीं बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट भी जीरो है। अगर आउटपुट डिक्रीज होएगा तो इन्वेस्टमेंट भी डिक्रीज हो जाएगी। अब हम देख लेते हैं कि इसकी अजम्पशन क्या है। हर थ्योरी की कोई ना कोई अजम्पशन होती है, तो इसकी अजम्पशन क्या है। देखिए पहली अजम्पशन ये है कि कैपिटल आउटपुट रेशियो कांस्टेंट रहेगा, ये बात मैंने आपको बता दी थी। सेकंड अजम्पशन है demand for consumers goods are continuous to rise. ये अजम्पशन हमने क्यों मानी थी, क्योंकि इसका क्रिटिसिज्म आ रहा था कि हो सकता है कि अगर डिमांड टेम्परेरी है, अगर टेम्परेरी डिमांड है तो हमारा प्रोड्यूसर क्या न्यू इन्वेस्टमेंट कर देगा, अगर उसे पता है कि ये डिमांड टेम्परेरी है, सीजनल डिमांड है, या फिर कह लीजिए थोड़े टाइम के लिए डिमांड है, तो हमारा प्रोड्यूसर क्या है न्यू इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा। और आप कहेंगे सर आउटपुट तो इंक्रीज हो रहा है, सेल बढ़ रही है, उसकी डिमांड बढ़ रही है, लेकिन वो इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि वो टेम्परेरी है। तो इसी वजह से ये अजम्पशन मान के चले हम कि कंज्यूमर गुड्स की जो डिमांड है वो कंटिन्यूस रहनी चाहिए, यानी कि परमानेंट रहनी चाहिए, डिमांड बढ़ती रहनी चाहिए, तभी हमारी इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी। तीसरी अजम्पशन क्या है, there is no excess capacity in consumer good industry. इसका क्या मतलब है, कंज्यूमर गुड इंडस्ट्री का क्या मतलब है, जो हमारा प्रोड्यूसर प्रोडक्शन कर रहा है, अगर उसके पास कुछ मशीनें आइडियल पड़ी हैं, खाली पड़ी हैं, तो अगर आउटपुट इंक्रीज होगा तो वो उन मशीनों को यूज करेगा। क्या वो न्यू इन्वेस्टमेंट करेगा? नहीं करेगा, क्योंकि अभी उसके पास एक्सेस कैपेसिटी है, यानी कि कुछ मशीनें उसके पास खाली पड़ी हैं। तो इसी वजह से, इसी क्रिटिसिज्म की वजह से ये अजम्पशन ऐड की गई थी कि यहाँ पे एक्सेस कैपेसिटी नहीं होनी चाहिए कंज्यूमर गुड इंडस्ट्री में, यानी कि जो हमारा प्रोड्यूसर कंज्यूमर गुड्स बना रहा है उस इंडस्ट्री में एक्सेस कैपेसिटी नहीं होनी चाहिए, मशीनें खाली पड़ी हुई नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट अजम्पशन थी इसकी, क्रेडिट आर इजिली अवेलेबल। अब मान लीजिए एकदम से आउटपुट बढ़ गया और हमारे प्रोड्यूसर ने इन्वेस्टमेंट करनी है, अब इन्वेस्टमेंट करने के लिए क्रेडिट्स ही अवेलेबल नहीं होंगे तो क्या इन्वेस्टमेंट बढ़ जाएगी? बिल्कुल नहीं बढ़ेगी। तो क्रेडिट्स जो हैं वो इजिली अवेलेबल होने चाहिए। नेक्स्ट अजम्पशन है rise in output immediately increase net investment. अगर आउटपुट इंक्रीज हो रहा है तो इमीडिएटली नेट इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होगी, यानी यहाँ पे क्या है, टाइम लैग नहीं है, टाइम गैप नहीं है। और ये भी बाद में एक तरह से क्रिटिसिज्म बना था इस थ्योरी का कि टाइम लैग तो होता है, एकदम आउटपुट इंक्रीज होगा तो एकदम तो नहीं है प्रोड्यूसर ला के मशीनरियां रख देगा, तो ये बाद में क्रिटिसिज्म भी बना था। लेकिन खैर यहाँ पे इसकी ये क्या है, अजम्पशन है। इसके अलावा एक और अजम्पशन थी इसकी, there is excess capacity, excess capacity in capital good industry. Capital goods industry में एक्सेस कैपेसिटी होनी चाहिए, कंज्यूमर गुड्स इंडस्ट्री में नहीं होनी चाहिए, कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री में होनी चाहिए। इसका क्या मतलब है? देखिए जैसे जैसे डिमांड बढ़ी हमारे प्रोड्यूसर के पास आइडियल कैपेसिटी नहीं होनी चाहिए, मतलब कि खाली मशीनें पड़ी हुई नहीं होनी चाहिए, तभी वो नई मशीनें लाके लगाएगा, तभी वो इन्वेस्टमेंट करेगा। लेकिन जब वो नई मशीनें लेने जाएगा, अगर कैपिटल गुड इंडस्ट्री में एक्सेस कैपेसिटी नहीं हुई, कैपिटल गुड इंडस्ट्री यानी मशीनों वाली मार्केट में अगर मशीनें ही नहीं मिली तो क्यों इन्वेस्टमेंट कर पाएगा? नहीं। तो कैपिटल गुड इंडस्ट्री में एक्सेस कैपेसिटी होनी चाहिए, वहां पे मशीनें पड़ी होनी चाहिए ताकि वो फटाफट लाके इन्वेस्टमेंट कर सके। लेकिन कंज्यूमर गुड इंडस्ट्री में एक्सेस कैपेसिटी नहीं होनी चाहिए, ये चीज आप याद रखिएगा। तो ये सब था accelerator theory of investment के बारे में। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है please write us in the comment section given below. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बी सेफ, कीप लर्निंग, जय हिंद, धन्यवाद।